तो आज मैं एक Mushroom की रेसिपी बनाने लगी हूँ, उसका नाम है Mushroom Korma और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो उसके लिए मैंने Mushroom ले लिया है और इसको अच्छे से वॉश करके कट कर लिया है। छोटे पीसेस हैं उनको फोर कट मतलब फोर पीसेस में कट किया और बड़े जो होते हैं ना वो सिक्स पीसेस में कट कर लिया है। यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ ये प्याज और हरी मिर्च और Ginger Garlic जो है ना इन सबको मैं चॉपर में चॉप कर लूँगी। आप चाहें तो इसे पीस भी सकते हैं, पर मैं यहाँ चॉप करके यूज़ करूँगी। अच्छा, यहाँ पे मैंने कुछ चीज़ें ली हैं। यहाँ पे मैंने लिया है kaaju और khash khash और मैंने लिया है सूखी हुई नारियल। इनको भिगो दिया, इनका हमें एक पेस्ट अलग बनाना है और इनको बनाकर मैं साइड में रख लूँगी। इन सब चीज़ों को करके मैं साइड में रख लूँगी। यहाँ पे मैं एक दो मिनट के लिए ही Mushroom को बॉईल करूँगी और उसको स्ट्रेन करके रख दूँगी साइड में। अब मैंने पैन में ले लिया है ऑयल, कच्ची घानी ऑयल है, 1 cup oil मैंने लिया है, उसमें मैंने डाल दिया है daalchini का tukda और एक kaali ilaychi। इसके बाद मैंने जो onion वगैरह चॉप किया था वो चॉप करके मैंने इसमें ऐड कर दिया है और इसे मैं थोड़ा सा ही फ्राई करूँगी, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा जो है ना ब्राउन होने लगे तभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी, क्योंकि मैं डालने लगी हूँ यहाँ पे कुछ सूखे मसाले। आप इन मसालों का जो क्वांटिटी है वो मैं सारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा कि मैंने कौन-कौन से मसाले डाले हैं। उसके बाद मैंने जो है ना टमाटर को भी चॉप करके डाल दिया था, आप चाहें तो उसको प्यूरी भी बना के डाल सकते हैं। पाँच मिनट तक ढक के मैंने जो है ना पका लिया था। पकाने के बाद जो है ना मैंने यहाँ पे डाल दिया है dahi। Dahi के बाद भी मैंने इसको क्या करूँगी, बहुत ही अच्छे से भूनूंगी और अच्छे से भूनने के लिए क्या करना है, आपको बस इसको कवर करके रख देना है पाँच पाँच मिनट के लिए और ये जो है ना ऑटोमेटिक भूनता रहेगा और ऑयल भी सेपरेट हो जाएगा। तो इसके बाद मैंने क्या किया था, जो मशरूम्स मैंने जो है ना स्ट्रेन करके रखे थे वो भी मैंने डाल दिए, उसको थोड़ा सा भूना एक दो मिनट के लिए। और अब मैंने डाल दिया है ये kaaju और khash khash और नारियल वाला पेस्ट। इसको भी डाल के मैं जो है ना दो मिनट के लिए ही बस मिक्स करूँगी या भूनूंगी और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी पानी। बस मैंने थोड़ा सा ही पानी डाला था, उसको रिकॉर्ड करना मैं शायद भूल गई थी क्योंकि मैंने बहुत ही थिक ग्रेवी रखी थी। आप अपने अकॉर्डिंग पानी डाल दीजिएगा और पाँच मिनट के लिए ढक के रख दीजिएगा क्योंकि Mushroom बहुत ही जल्दी गल जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने धनिया से गार्निश कर दिया है और बहुत ही जल्दी झटपट बनने वाली मेरी रेसिपी तैयार हो गई है Mushroom Korma. एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thanks for watching.